हर साल गर्तन दिवस के मौके पर किसी न किसी विदेशी राध्यक्ष को मुख्य अधिती के तौर पर बुलाना भारत की परंपरा रही है लेकिन कोरोना की चलते पिछले दो साल से कोई भी मुख्य अधिती इस मौके पर शामिल नहीं हो सके लेकिन इस साल 2023 में मुख्य अधिती बनाने के पीछे एक खास वज़ा मानी जा रही है पहली वज़ा अफरीकी महादवी पिमिर्ष भारत के ये मतवपूर व्यापारिक साजिदा रहा है साथी साथ साल 2022 के स्वतंधता दिवस पर भारत और इजिप्ट के आपचारिक संबंदों के 75 साल पूरे हुए है दोनों देशों के संबंदों के लिहाज से यह साल काफी विशेश है गर्तन दिवस के मौके पर मिश्र देश के राश्पती का भारत में चीफ गेस्ट के तौर पर आना भविश के दोनों देशों के संबंदों की और मजबूती देगा सो ऐसी अपडेट्स के लिए हमारे साथ जुड़े रहेगा धन्यवाद